दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर मुख्य समाचार के बारे में। अभी की latest update के बारे में बात करेंगे, पूरी खबर विस्तार से देंगे। सच को सच कहेंगे, झूठ को झूठ कहेंगे, न पक्ष न विपक्ष, ओनली निष्पक्ष। मेरा काम रहता है कि आप तक सही सटीक जानकारी पहुंचे। मैं अपने कर्तव्य का निर्वहन कर रहा हूं, आपको सही सटीक जानकारी दे रहा हूं। आज 14 मार्च है, नौ बड़ी खबरों के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। बेरोजगारी और महंगाई का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है, लेकिन यूपी चुनाव, उत्तराखंड चुनाव, जो चुनाव हो रहे उसमें यह मुद्दा नहीं उठाया जा रहा और इस मुद्दा का कोई भी मतलब नहीं है। जो सत्ताधारी पार्टी है, अगर उससे इस मुद्दे पर बात की जाती है तो कहती है बेरोजगारी कोई मुद्दा नहीं है, हमने तीन करोड़ को रोजगार दिया है। कितनी सच्चाई है सभी को पता है। विपक्ष उठाएगा बेरोजगारी और महंगाई का मुद्दा, इस पर बात करेंगे, पूरी जानकारी देंगे। मोदी जी ने एक महत्वपूर्ण बात कही है कि छात्र स्वरोजगार अपनाएं। स्वरोजगार क्या होता है, इस पर भी बात करेंगे। पचास साल में होंगे जबर रिटायर, एक नोटिस वायरल हो रही, सच्चाई क्या है, इस विषय पर भी बात करेंगे। UPPCS 2022 का नोटिफिकेशन कब तक आएगा, किस महीने में आएगा, किस सप्ताह आएगा, किस दिन आएगा, इस पर बात करेंगे। प्रतियोगी छात्रों के लिए झारखंड सरकार के द्वारा एक बहुत बड़ा ऐलान किया गया है, इस पर बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पर सेलेक्ट करिएगा, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से राजनीतिक मुद्दा, भर्ती परीक्षाओं संबंधित कोई खबर, बेरोजगारी का मुद्दा, आम मुद्दाएं उठाए जाते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यूपी बोर्ड परीक्षा को लेकर। यूपी बोर्ड परीक्षा को लेकर बड़ी खबर है, केंद्रों पर पहुंचने लगी कापियां, यानी कि तैयारियां शुरू कर दी गई हैं और अब की बार जो एडमिट कार्ड है आप वेबसाइट के माध्यम से डाउनलोड कर पाएंगे, जो कि आपके लिए बहुत बड़ी खबर है। आप वेबसाइट से एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेंगे। कई वेबसाइट हैं, आप आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर भी एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे, तो आपको स्कूल में जाकर चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। अब आंकड़ों पर नज़र डालें तो सत्ताईस लाख इक्यासी हज़ार छः सौ चौवन परीक्षार्थी देंगे हाई स्कूल की परीक्षा, चौबीस लाख एक हज़ार पैंतीस छात्र देंगे, छात्राएं इंटरमीडिएट में पंजीकृत हैं, आठ हज़ार तीन सौ तिहत्तर केंद्रों पर कराई जाएगी बोर्ड परीक्षा। तो पूरी जानकारी इसमें दी गई है, तो मैंने आपको short में जानकारी दे दी है। अगली अपडेट है महंगाई और बेरोजगारी को लेकर। देखिए, महंगाई और बेरोजगारी पर कोई बोलने को तैयार नहीं है। सत्ताधारी पार्टी महंगाई नहीं मानती है, बेरोजगारी नहीं मानती है। इस संबंध में कई बार बात करने का प्रयास किया गया तो कहते हैं महंगाई नहीं है, बेरोजगारी नहीं है। इसलिए पूरा चुनाव समाप्त हो गया, लेकिन वर्तमान सत्ताधार सत्ताधारी पार्टी के द्वारा बेरोजगारी पर, महंगाई पर बात नहीं की गई। अब संसद के बजट सत्र का दूसरा चरण सोमवार से शुरू होगा।
जो 8 अप्रैल तक चलेगा। इसमें विपक्ष बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, कर्मचारी भविष्य निधि, ईपीएफ पर ब्याज दरों में कमी और यूक्रेन में भारतीय छात्रों के फंसने समेत विभिन्न मुद्दों पर सरकार को घेरने के लिए तैयार है। वहीं सरकार के एजेंडे में सबसे ऊपर बजटीय प्रस्ताव को संसद की मंजूरी और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के लिए बजट पेश करना है। अगर विपक्ष महंगाई के मुद्दे को उठाता है, बेरोजगारी के मुद्दे को उठाता है, ब्याज दरों में कटौती के मुद्दे को उठाता है, तो आपके लिए इससे बड़ी खुशी कुछ नहीं हो सकती है। हमेशा विपक्ष मजबूत होना चाहिए जिससे आपके मुद्दे को उठाया जा सके। अगर विपक्ष ही नहीं रहेगा तो सरकारें तानाशाह हो जाती हैं और आपके मुद्दे को नहीं सुनती हैं, ना आपके मुद्दे को कोई उठाने वाला होता है। सरकार जो चाहे वो करेगी। इसलिए विपक्ष का होना बहुत ही ज़रूरी है। जब तक विपक्ष मजबूत नहीं होगा आपकी नहीं सुनी जाएगी। अगली अपडेट है प्रतियोगी परीक्षाओं को लेकर। झारखंड की अब तक की सबसे बड़ी खबर है, इस पर मेरे द्वारा कई बार चर्चा की गई है। आपको बता दें, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराएगी झारखंड सरकार। झारखंड सरकार सूबे के छात्र छात्राओं को विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराएगी। इसके तहत राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षाओं, ओलंपियाड तथा क्लैट की विशेष कोचिंग कराई जाएगी। एनडीए के लिए भी तैयारी कराने का प्रस्ताव है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अब इसे कैबिनेट से स्वीकृति के लिए प्रस्ताव पेश होगा। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, आकांक्षा कार्यक्रम को प्रभावी बनाया जाएगा। इसके बारे में भी झारखंड सरकार काम कर रही है। एक और अपडेट है कोडिंग को लेकर। आपको बता दें, इंटरव्यू इंटरव्यू में कोडिंग व्यवस्था लागू की जाएगी। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाचार्य के पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू की प्रक्रिया 14 मार्च से शुरू होने जा रही है। साक्षात्कार में पारदर्शिता एवं गोपनीयता के लिए पहली बार कोडिंग व्यवस्था लागू की गई है। अभ्यर्थी भी काफ़ी समय से मांग कर रहे थे कि साक्षात्कार में कोडिंग की व्यवस्था लागू की जाए। यह भर्ती आठ साल से फंसी हुई है। इसका विज्ञापन वर्ष 2013 में जारी किया गया था। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, प्रधानाचार्य की छः सौ बत्तीस भर्ती के लिए चयन बोर्ड में साक्षात्कार आज से स्टार्ट है। अगली खबर बिजली कनेक्शन को लेकर है। आचार संहिता समाप्त होते ही काटे जाने लगे बड़े बकायेदारों की बिजली का कनेक्शन। ओटीएस से भी अपेक्षित सफलता नहीं मिली। तो अब जितने भी बकायेदार हैं, बड़े बड़े बकायेदार जिसके लाखों रुपए बकाये हैं, उनके बिजली कनेक्शन काट दिए जाएंगे।
पीसीएस को लेकर है और एचजेएस को लेकर है। दोनों परीक्षा एक दिन होने से छात्रों में, अभ्यर्थियों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। सवाल है कि परीक्षा तिथि में परिवर्तन होगा या नहीं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ परिवर्तन होना लगभग लगभग तय है। कौन सी परीक्षा स्थगित होगी इस पर कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन इतना बताया जा रहा है जो परीक्षा तिथि पहले घोषित की गई थी वह परीक्षा तिथि बरकरार रहेगी, उसी परीक्षा पे परीक्षा कराई जाएगी। जो बाद में घोषित की गई उस पर विचार विमर्श किया जा सकता है। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की सम्मिलित राज्य और अधीनस्थ सेवा सामान्य चयन 2021 पीसीएस हाई कोर्ट की हायर जुडिशियल सर्विस 2020 की मुख्य परीक्षा एक ही तिथि पड़ने से छात्र काफ़ी परेशान हैं। हजारों अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका दोनों ही भर्तियों की प्रारंभिक परीक्षा में चयन हुआ है और उन्होंने मेंस के लिए आवेदन किया है। पीसीएस 2021 मेंस 23, 24, 25 और 27 मार्च को प्रस्तावित है, जबकि एचजेएस मेंस 25, 26 व 27 मार्च को होना है। ऐसे में दोनों परीक्षा के लिए सफल अभ्यर्थियों के सामने असमंजस की स्थिति बनी हुई है। इस पर जो है जल्द ही विचार विमर्श किया जाएगा, घबराने की आवश्यकता नहीं है। आरओ की भर्ती को लेकर महत्वपूर्ण खबर, आरओ भर्ती में ईडब्ल्यूएस कोटे की सुनवाई की मांग। हाईकोर्ट के समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी भर्ती परीक्षा के विज्ञापन के विरुद्ध सितंबर 2021 में दाखिल जनहित याचिका पर अविलंब सुनवाई के लिए रजिस्ट्रार लिस्टिंग को ईमेल भेजा गया है। याची अधिवक्ता सोमनाथ भट्टाचार्य के अनुसार छह माह से विचाराधीन उनकी याचिका कई बार सुनवाई के लिए लगी, लेकिन अब तक प्रारंभिक सुनवाई नहीं हो सकी है। याची सोमनाथ भट्टाचार्य के अनुसार हाईकोर्ट के समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा के विज्ञापन के विरुद्ध यह जनहित याचिका पदों के लिए ईडब्ल्यूएस आरक्षण लागू न किए जाने के संबंध में है। याचिका के बारे में बताया गया है, याचिका में विज्ञापन के चैप्टर थ्री यानी कि तीन में आरक्षण को चुनौती दी गई है। कहा गया है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूडब्ल्यूएस आरक्षण अधिनियम दस दो हज़ार बीस की पूरी तरीके से उपेक्षा करते हुए विज्ञापन जारी किया है, जबकि इसके अनुपालन में इलाहाबाद हाईकोर्ट अधिकारी एवं कर्मचारी सेवा एवं आचरण नियमावली उन्नीस सौ छिहत्तर में संशोधन करना जरूरी था, जिसके संशोधन के बाद ही विज्ञापन जारी करना था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। अब इस पर सुनवाई कब तक हुई स्पष्ट नहीं है, लेकिन सुनवाई जल्द होने की संभावना है। जबरन रिटायर को लेकर एक खबर काफ़ी काफ़ी तेज से वायरल हो रही है। सभी लोग कह रहे हैं कि यह फर्जी खबर है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो 50 साल पर रिटायरी की बात की जा रही है कर्मचारियों की, वह पूर्णतः सही है मेरा कहना है, क्योंकि इसके पहले भी कई बार खबरें आ चुकी हैं। आज तक की वेबसाइट पर भी खबरें थीं, अमर उजाला में भी खबरें थीं। यूपी में 50 साल से अधिक उम्र के पुलिसकर्मियों की अनिवार्य सेवानिवृत्ति की कार्रवाई शुरू। यूपी चुनाव संपन्न होने के बाद अब पुलिस में 50 साल से अधिक उम्र के पुलिसकर्मियों को अनिवार्य सेवानिवृत्ति दिए जाने की कार्रवाई फिर शुरू कर दी गई है। आदेश जारी कर दिए गए हैं, जल्द ही सेवानिवृत्ति का काम शुरू हो जाएगा। तो यह कर्मचारियों के लिए पहला झटका है।
जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख, इसके पहले भी, चुनाव के पहले भी यह खबर आ चुकी है, ऐसा नहीं कि पहली बार खबर आ रहा है, चुनाव के पहले भी समाचार पत्रों में आया था। अगर कोई कहता है या पूर्णतः गलत है तो भैया मैं इसे गलत नहीं मानूँ, इसके पहले भी आया था। और जो आईपीएस अधिकारी अमिताभ ठाकुर कैसे रिटायर हुए थे उसके बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्या वे साठ साल पूरा कर चुके थे, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताना। जब साठ साल की व्यवस्था है और पचास साल पर रिटायर नहीं हो रहे हैं या फर्जी खबर है तो आईपीएस अधिकारी अमिताभ ठाकुर कैसे रिटायर हुए हैं, इसकी जानकारी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। अगली खबर सुशील मोदी को लेकर है। सुशील मोदी का क्या कहना है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। नौकरी के अलावा स्वरोजगार को अपनाएँ छात्र, ऐसा सुशील मोदी का कहना। शनिवार को बिहार चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सभागार में रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के परीक्षार्थियों ने उनकी समस्याओं के समाधान में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए राज्यसभा सांसद सुशील मोदी को सम्मानित किया है। सम्मान समारोह को संबोधित करते हुए कहा, सांसद एवं पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कहा कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के वरिष्ठ अधिकारियों पर कार्रवाई की जानी चाहिए, जिनकी असंवेदनशीलता, लापरवाही के कारण छात्रों को सड़क पर आना पड़ा। सरकार को छात्रों के गुस्से का सामना करना पड़ा है। उन्होंने प्रधानमंत्री एवं रेल मंत्री को धन्यवाद दिया, जिनकी पहल पर परीक्षार्थियों की सभी मांगें सरकार ने स्वीकार कर ली। श्री मोदी ने बताया कि पिछले तीन वर्षों में भारत सरकार ने दो दशमलव पैंसठ लाख युवकों को विभिन्न मंत्रालयों में नौकरी दी है। एक बात मैं आप लोगों को स्पष्ट कर देना चाहता हूं, उन्होंने कहा कि छात्रों से अपील भी उन्होंने की है सुशील मोदी ने कि नौकरी के अलावा स्वरोजगार, उद्यमिता को अपनाएँ ताकि वे भी रोजगार देने वाले बन सके। देखिए, मैं आपको बता दूं कि रेलवे की जो यह भर्ती है सबसे बड़ी और अंतिम भर्ती मैं मानता हूं। क्यों? जब रेलवे का निजीकरण हो जाएगा तो भर्तियां फिर नहीं आएंगी जिस स्तर पर आप लोग सोच रहे हैं। आगे क्या होगा आपको पता चल जाएगा। मैं आपको बता दूं, जो भी स्थिति बढ़ रही है वह चिंता का है। धीरे धीरे करके सरकारी नौकरियां समाप्त हो रही हैं। स्वरोजगार, आत्मनिर्भरता पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। मोदी जी बार बार कहते हैं आत्मनिर्भर बनो, रोजगार देने वाला बनो, नौकरी लेने वाला नहीं, रो, रोजगार देने वाला बनो। तो स्वरोजगार करोगे, अपना बिजनेस करोगे, तभी दूसरे को नौकरी दे पाओगे। लेकिन एक बड़ी समस्या है कि उतना पैसा कहाँ आएगा, कहाँ से प्रकट होगा उतना पैसा। और महंगाई के इस दौर में इस तरह की बातें अच्छी नहीं लगती हैं। जीवन यापन हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। अब जिसके बाद पैसा है वही इतना बड़ा बिजनेस करके और लोगों को रोजगार दे सकता है। सरकार कहती है हम लोन देते हैं, लोन लेने के बाद अगर बिजनेस नहीं चलता है तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? तो कई अहम सवाल है, इस पर ध्यान देना चाहिए। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि रेलवे में या अंतिम और सबसे बड़ी भर्ती इसका विज्ञापन 2019 में निकला था, आगे क्या होगा आपको समय बताएगा। अगली खबर UPPCS 2022 के नोटिफिकेशन को लेकर है। UPPCS 2022 का नोटिफिकेशन कब तक आएगा, सभी के जहन में एक सवाल है। इसके संबंध में कई बार हमसे जानकारी मांगी गई है। जितने भी अभ्यर्थी हैं पूछ रहे हैं कि UPPCS 2022 का नोटिफिकेशन कब तक आएगा और कितने पद हो सकते हैं, क्या पद बढ़ेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि प्रारंभिक परीक्षा परिणाम आते आते पदों की संख्या लगभग 400 के करीब हो सकती है, 400 के करीब हो सकती है। साथ साथ मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि UPPCS 2022 का नोटिफिकेशन पूर्णतः तैयार हो गया है। बुधवार से लेकर शनिवार के बीच में आ सकता है। इधर होली भी पड़ रही है तो हो सकता है थोड़ा डिले हो जाए, लेकिन प्रबल संभावना है कि इसी सप्ताह आ जाएगा। अगर डिले होता तो नेक्स्ट सप्ताह गारंटी के साथ कहता हुआ आ जाएगा, मंगलवार या बुधवार तक, लेकिन मान कर चलिए निन्यानवे प्रतिशत की इसी सप्ताह आ जाएगा। एक प्रतिशत का मैं कुछ नहीं कर सकता, इसी सप्ताह आना लगभग लगभग तय है। तो आप दो से चार दिन वेट कर लीजिए।